दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको अनिल अंबानी के बारे में बताएंगे। अनिल अंबानी जो कि इस समय करोड़ों रुपए के कर्ज में दबे हुए हैं और इन पर लंदन की कोर्ट में केस भी चल रहा है। अनिल अंबानी ने कई सारे चीनी बैंक से कर्ज लिया था और इस कर्ज को चुकाने में ये नाकाम है। एक रिपोर्ट के अनुसार अनिल अंबानी के ऊपर export and import bank of China और डेवलपमेंट बैंक ऑफ चाइना का 716 मिलियन डॉलर यानी करीब पाँच हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का कर्ज है और इसी कर्ज को लेकर इन बैंक ने इन पर केस भी किया हुआ है। लंदन की एक अदालत ने इन्हें जून महीने तक का समय कर्ज भरने को दिया था, लेकिन इनमें ये नाकाम रहे। इन्होंने कोर्ट से कहा कि इनके पास अब कुछ भी नहीं बचा है और ये गहने बेचकर वकीलों की फीस दे रहे हैं। लेकिन आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि अनिल अंबानी जिस घर में रहते हैं उसकी कीमत पाँच हजार करोड़ रुपए से अधिक है। जी हाँ, पाँच हजार करोड़ रुपए से अधिक। जी हाँ, अनिल अंबानी का ये घर मुंबई में है और इस घर में कुल चार लोग ही रहते हैं, जो कि अनिल, टीना मुनीम और इनके दो बच्चे अनमोल और अंशुल अंबानी हैं। धीरूभाई अंबानी ग्रुप के चेयरमैन अनिल अंबानी ने अपने इस घर को बेहद ही शानदार तरीके से सजवाया है और बनाया है। साल 2018 में फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी IIFL ने भारत के सबसे महंगे घरों की लिस्ट में इनके घर को दूसरा स्थान दिया था, जबकि इनके भाई mukesh ambani के घर को इस लिस्ट में पहला स्थान मिला था। अनिल अंबानी के घर में जो डेकोरेशन का सामान लगाया है उसकी कीमत करोड़ों की है। इन्होंने विदेशों के इंटीरियर डिजाइनरों से अपने घर को सजवाया है। इन्होंने अपने बंगले की मुंबई पाली हिल में बनवाया है। अनिल अंबानी का घर एबव सोलह सौ स्क्वायर फीट में बना हुआ है और इस घर में जिम, स्विमिंग पूल समेत कई सारी सुख सुविधाएं हैं। इन्होंने अपने घर की छत पर ही हेलीपैड भी बनवाया है, जहां पर वो अपना हेलीकॉप्टर उतारते हैं। कहा जाता है कि इस घर को ये बहुत ऊंचा बनाना चाहते थे, लेकिन ऐसा करने की उन्हें परमिशन नहीं मिली। इनके घर में कई सारे हॉल हैं और इन्हें बेहद ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया है। अनिल अंबानी के इस घर के रखरखाव का खर्चा भी बहुत अधिक है। इनके इस घर में दर्जनों स्टाफ हैं जिनको हर महीने लाखों की सैलरी दी जाती है। कहा जाता है कि घर की बिजली का बिल ही 60 लाख रुपए तक आता है। जी हाँ, 60 लाख रुपए जो कि इनकी बिजली के बिल का खर्चा है। वहीं कोर्ट में जब इनसे इस घर के खर्चा का मुद्दा उठाया गया तो उन्होंने कोर्ट को बताया कि इनके घर का खर्च इनकी पत्नी उठा रही है। अब आप बताइए, क्या अनिल अंबानी कर्ज में डूबे हुए हैं? आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।